दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने blogger ki setting kaise kar सकते हैं। नमस्कार, मैं हूं विशाल और स्वागत है आपका मेरे YouTube channel guru gyan the knowledge में। दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल में पढ़ ही लिया होगा कि आज मैं आपको क्या बताने वाला हूं। जी हां, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने blogger ki setting kaise kar सकते हैं। दोस्तों, मैंने दो तीन वीडियो बनाए हैं पीछे कि Blogger में अकाउंट कैसे बनाएं, आप Blogger में पोस्ट कैसे डाल सकते हैं, आप Blogger को गूगल सर्च में कैसे ला सकते हैं। और दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने blogger ki setting kaise kar सकते हैं। दोस्तों, सेटिंग्स करना बहुत ही ज़रूरी होता है, तभी आपके ब्लॉग पोस्ट पर थोड़ी रीच आएगी, आपको ऑप्शन मिल, मिलते हैं उसमें कुछ सेटिंग्स करने के लिए कि कितनी पोस्ट डालनी है, कितनी कैसे करनी है। ये सारी जानकारियां दूंगा दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में, तो इस वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा। और उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, नोटिफिकेशन ऑन करके ऑल पे क्लिक कीजिएगा ताकि आपको आने वाले वीडियोस की जानकारी मिलती रहे।
दोस्तों आज हम सीखेंगे कि blogger ki setting kaise करेंगे। जी हाँ दोस्तों, आपने Blogger पर अपना अकाउंट भी बना लिया, ब्लॉग पोस्ट भी लिखना शुरू कर दिया और भी कई काम कर दिए दोस्तों, पर अब आपको क-, करना है कि इसकी सेटिंग। ठीक है दोस्तों, तो क्या करेंगे, जैसे ही आप Blogger पे आएंगे, Blogger के पे आने के बाद दोस्तों यहाँ देखिए ये सेटिंग है, सेटिंग पे क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप सेटिंग पे क्लिक करेंगे दोस्तों, आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। सबसे ऊपर देखिए आपको दिखेगा बेसिक, उसके नीचे टाइटल। टाइटल वो होगा दोस्तों जो आपने अपनी वेबसाइट का नाम दिया होगा, जैसे अर्न मनी ऑनलाइन। ओके दोस्तों, अब इसके नीचे है description. अब description के लिए आपको क्या करना है दोस्तों, आपको चैट जीटीपी पे आ जाना है। यहाँ लिखिएगा write a description for blog on, sorry दोस्तों ऑन, और यहाँ अर्न मनी ऑनलाइन। ठीक है दोस्तों, बस इतना लिखिएगा और यहाँ सर्च कर दीजिएगा। तो दोस्तों ये आपको, अ, description लिख दे, दे देगा। ये write a description for blog on earn money online. ठीक है दोस्तों, तो ये आपको description लिख के यहाँ दे देगा। जितने भी ये description लिख के देगा दोस्तों, उसे आप यहाँ कॉपी कर लीजिएगा। कॉपी करने के बाद दोस्तों आप अपने Blogger में जाइएगा, description में ओके कीजिएगा, यहाँ आप इसे पेस्ट कर दीजिएगा और सेव कर दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, तो देखिए यहाँ हमारी description आ चुकी है। ब्लॉग लैंग्वेज आप इंग्लिश ही रखिएगा। अगर दोस्तों आपका एडल्ट कंटेंट है तो इसको ओके कर दीजिएगा, अदरवाइज इसको ऐसे ही रहने दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद थोड़ा स्क्रॉल करके आएंगे नीचे, देखिएगा प्राइवेसी है, प्राइवेसी को विजिबल कर दीजिएगा, यानी ऑन कर दीजिएगा, ऑफ होगी इस तरह से होगी। तो दोस्तों आप इसे यहाँ ऑन कर दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, ऑन करने के बाद देखिए दोस्तों आपको नीचे यहाँ दिखेगा पब्लिशिंग। पब्लिशिंग में है आपका ब्लॉग का जो यूआरएल है, ठीक है दोस्तों, ये यानी ये आपका डोमेन है, ठीक है। अब कस्टम डोमेन, अगर दोस्तों आपके पास डोमेन है तो आप यहाँ कस्टम डोमेन पे क्लिक करेंगे और यहाँ अपना डोमेन कर देंगे, या आप बाय भी कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो अब देखिए नीचे आप थोड़ा सा और देखेंगे, यहाँ लिखा है HTTPS, ये अगर ऑन नहीं होगा दोस्तों तो इसे आप ऑन कर दीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो उसके बाद देखिए अब नीचे आइएगा, यहाँ परमिशन लिखा है, परमिशन को दोस्तों इस तरह से ही रहने दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों ये देखिए यहाँ नीचे लिखा है पोस्ट। अब यहाँ लिखा है maximum post shown on your page, तो आप जैसे ये थर्टीन है तो आप यहाँ कुछ भी कर सकते हैं, जैसे मैं मान के चलिए टेन कर देता हूँ, ठीक है दोस्तों, सेव कर देंगे, यानी मेरे ब्लॉग पोस्ट पर टेन जो पोस्ट हैं वो दिखेंगी, ठीक है दोस्तों। उसके बाद इमेज इंडेक्स, इसे भी ऑन रखिएगा। ऑन रखने के बाद दोस्तों थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे आइएगा। अब ये देखिए कमेंट्स है, इसे भी ऐसे ही रहने दीजिएगा दोस्तों। ईमेल, इसे भी ऐसे ही रहने दीजिएगा। अब देखिए यहाँ लिखा है फॉर्मेटिंग, फॉर्मेटिंग में टाइम जोन है दोस्तों, तो आपका जो भी टाइम जोन है, चाहे इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, जो भी है, श्रीलंका, वो आप यहाँ सेट करके दोस्तों, जैसे हमारा है इंडिया कलकत्ता, तो यहाँ थोड़ा सा नीचे जाके है दोस्तों वो ये ये दोस्तों आपका टाइम जोन आ जाएगा। देखिए ये है कलकत्ता, आप इस पर क्लिक कर दीजिएगा और सेव कर दीजिएगा, ठीक है दोस्तों। यानी आपका टाइम जोन जो है वो भी यहाँ सेट हो जाएगा, डेट ऑटोमेटिकली यहाँ और सेट हो जाएगी दोस्तों। अब ये देखिए यहाँ लिखा है मेटा टैग्स, ठीक है दोस्तों, आप इसे यहाँ ओपन कर दीजिएगा। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ लिखा है सर्च डिस्क्रिप्शन, सर्च डिस्क्रिप्शन में जाइएगा और दोबारा से अपने चैट जीटीपी पे जाइएगा दोस्तों, उसे कॉपी कर लीजिएगा और यहाँ आके उसी डिस्क्रिप्शन को आप पेस्ट कर दीजिएगा, ठीक है दोस्तों। अब इसके बाद ये जो एरर है इसे 404 ही रहने दीजिएगा। यहाँ है क्रॉलिंग एंड इंडेक्स, दोस्तों ये करना बहुत ही ज़रूरी है, आप इसे ओपन कर दीजिएगा। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ लिखा है कस्टम रोबोट टैक्स। अब दोस्तों इसके लिए आपको मैं एक टैक्स होते हैं, ये देखिए ये टैक्स हैं, आप चाहें तो इसे यहाँ से भी लिख सकते हैं, बाकी इसको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा दोस्तों, आपको वहाँ ये मिल जाएंगे। आप इसे यहाँ पेस्ट कर दीजिएगा। पेस्ट करने के बाद दोस्तों आपको एक और काम करना है कि यहाँ आपको अपने ब्लॉगर में आ जाना है। ब्लॉगर में चलिए ओपन कर देते हैं हम अपने ब्लॉग पोस्ट को, ठीक है दोस्तों। ये हमारी ब्लॉग पोस्ट है। अब हमने रोबोट इसमें जाना है, इसे यहाँ पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ आप अपना यूआरएल ले लेंगे इस पूरे यूआरएल को आप कॉपी कर लीजिएगा। कॉपी करने के बाद दोस्तों यहाँ आप इसे पेस्ट कर दीजिएगा। ये देखिए यहाँ आपका साइट मैप भी आ चुका है। अब इसे आप सेव कर दीजिएगा। सेव जैसे ही सेव करेंगे, ये देखिए दोस्तों सेव हो चुका है। अब यहाँ देखिए दोस्तों, यहाँ लिखा है enable custom robot handle tags, आप इसे भी अनेबल कर दीजिएगा। फिर है होम पेज टैग्स, इसे कीजिएगा, इसे नो इंडेक्स पे कर दीजिएगा, नो डीपी पे कर दीजिएगा और सेव कर दीजिएगा। इसी तरह से दोस्तों नीचे archive and search page tags, no index, no DP और सेव कर दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, तो इसके आगे है पोस्ट एंड पेजेस, इसे आप कीजिएगा ऑल और इसे नो डीपी पे क्लिक करके सेव कर दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये आपकी सेटिंग जो है ये सेव हो जाएगी, अपडेट हो जाएगी। अब दोस्तों ये गूगल सर्च कंसोल है, इस पर मैंने आपको पहले ही वीडियो बना के दिखा दिया है, उसका लिंक मैं ऊपर डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आपको गूगल सर्च कंसोल में अगर आप चाहते हैं तो और वीडियो आपको बना दूंगा। ये देखिए दोस्तों मोनोटाइजेशन का है, मोनोटाइजेशन अभी हमें ज़रूरी नहीं है, अभी हमें काम करना है दोस्तों। तो ये अगर इतनी सेटिंग आपने कर ली तो समझिए कि आपका ब्लॉग पोस्ट जो है वो सर्च में आना शुरू हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो और आपको अच्छा खासा रेवेन्यू भी मिलेगा। ठीक है दोस्तों, तो अब हमें इसे कर देते हैं रिफ्रेश। देखिए दोस्तों रिफ्रेश कर दिया हमने, तो ये आ चुका है इस तरह से। ये हमारी ब्लॉग पोस्ट दिखना शुरू हो चुकी है, अबाउट देखिए आ चुका है। और दोस्तों इसकी भी थोड़ी सी अपनी सेटिंग भी होती है। अगर आप चाहते हैं कि मैं इसकी सेटिंग बताऊं, लेआउट सेटिंग होती है दोस्तों, तो ये देखिए मैं आपको बता देता हूं, लेआउट सेटिंग है। ये लेआउट सेटिंग ये थीम की सेटिंग होती है दोस्तों, तो जिस तरह की थीम रहेगी उस तरह की सेटिंग आप कर सकते हैं। तो इसके बारे में मैं आपको अलग से वीडियो में बताऊंगा दोस्तों कि लेआउट सेटिंग आप कैसे करेंगे। तो दोस्तों फिलहाल हमने अपने ब्लॉग पोस्ट की सेटिंग कंप्लीट कर दी है, आपको भी इस तरह से अपने ब्लॉग पोस्ट की सेटिंग कर लेनी है। तो दोस्तों ये थी जानकारी, चलिए मिलते हैं आगे।
तो देखा आपने कितना आसान है ब्लॉगर पोस्ट की सेटिंग करना। जी हाँ, आप अपने blogger ki setting कर सकते हैं दोस्तों। अगर आप सेटिंग करते हैं तो आपको इससे बहुत सारे फ़ायदे मिलते हैं। ठीक है दोस्तों, क्योंकि आपने गूगल सर्च कंसोल में तो आपने वीडियो देख लिया है, अगर अभी तक आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो आपको मेरे चैनल पर वो वीडियोस मिल जाएंगे। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि आप सब लोग ब्लॉगर पे आएँ, ब्लॉगर से ढेरों रुपया कमाएं। तो दोस्तों ये थी जानकारी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब, जी हाँ सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि आपको पता है कि यही प्यार तो हमें मिलता है। And I like your like.